नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने रविवार को बीजेपी नेताओं की मौजूदगी में ही प्रदेश में पूर्व में रही उनकी सरकार और पार्टी पर तंज कसे। जेडीए की विभिन्न परियोजनाओं के लोकार्पण और शिलान्यास कार्यक्रम में बोलते हुए गहलोत ने कहा कि विकास के कार्य कांग्रेस सरकार ने ही किए, जबकि बीजेपी सरकार ने केवल चौराहों का श्रृंगार किया। सीएम गहलोत ने कहा कि हमारे विकास कार्य मील के पत्थर साबित हो रहे हैं और टूरिस्ट अब जयपुर आना पसंद करते हैं। इस कार्यक्रम में वीसी के जरिए बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया के साथ ही पार्टी के दूसरे जनप्रतिनिधि भी जुड़े हुए थे। कोरोना के मामले बढ़ने के साथ ही सरकार अब सख्ती की तैयारी कर रही है। जिन जिलों में कोरोना के मामले ज्यादा बढ़ रहे हैं, वहां सरकार पाबंदियां बढ़ाने की तैयारी कर रही है। गृह विभाग एक दो दिन में नई पाबंदियों पर गाइडलाइन जारी करने की तैयारी कर रहा है। मुख्यमंत्री सख्ती करने की घोषणा कर चुके हैं। प्रदेश भर में अब सार्वजनिक समारोह और शादियों में आने वाले लोगों की संख्या को 100 से घटाकर 50 करने और ज्यादा प्रकोप वाले जिलों में नाइट कर्फ्यू का समय बढ़ाने की तैयारी है। जोधपुर जिले के फलोदी जेल से 16 बंदियों के भागने के मामले में रविवार को मुख्य सूत्रधार को पकड़ने के बाद पुलिस ने सोमवार को एक बंदी को पकड़ने में सफलता हासिल कर ली। 15 बंदी अभी तक फरार हैं। मुख्य सूत्रधार से मिली सूचना के आधार पर पुलिस ने फलोदी से सटे बाप क्षेत्र से एक बंदी मोहन राम विश्नोई को पकड़ लिया। इस सफलता से उत्साहित पुलिस अब अन्य फरार बंदियों की तलाश में जुटी है। अलवर जिले में सोमवार को अधिकतर टीका केंद्रों पर कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है। रविवार देर रात करीब 2 बजे वैक्सीन अलवर पहुंची और सुबह 8 बजे से पहले वैक्सीन जिले भर के 105 टीका केंद्रों को वैक्सीन वितरित की गई। सुबह 9 बजे से वैक्सीन लगाना शुरू होगा। वैक्सीन उपलब्धता के अनुसार दी गई है, कहीं कम भी पड़ सकता है। और वैसे भी अलवर जिले में एक दिन में करीब 30 के आसपास वैक्सीन की खपत है। अजमेर के महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय के सालाना परीक्षा फॉर्म अगले सप्ताह भरने शुरू होंगे। विवि संभवतः 13 से 15 अप्रैल के बीच फॉर्म भरवाना प्रारंभ कर सकता है। बीकानेर की महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी द्वारा फॉर्म की तकनीकी जांच संबंधी पत्र भेजने में देरी के कारण परेशानियां कायम हैं। विवि को सत्र 2020-21 की सालाना परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरवाने हैं। निविदा में लखनऊ की फॉर्म को कामकाज सौंपा गया। कोटा जिले में कोरोना के चलते हालात भयावह होते जा रहे हैं। अप्रैल के माह में कोरोना का खतरनाक रूप सामने नजर आने लगा है। बीते 3 दिन में कोरोना संक्रमण ने 1670 लोगों को चपेट में लिया। रविवार को रिकॉर्ड 632 नए कोरोना पॉजिटिव केस सामने आए। कोरोना का संक्रमण अब परिवारों में फैलता जा रहा है। बीते 4 दिन में कोरोना से कुन्हाड़ी क्षेत्र के सकतपुरा निवासी सास बहू की मौत हो गई। अजमेर सहित जिले भर में महिलाएं और युवतियां गणगौर का पूजन श्रद्धा व उत्साह के साथ कर रही है। इस दौरान लोकगीत सुनाई दे रहे हैं। धुलंडी के दूसरे दिन से शुरू हुए पूजन का उद्यापन 15 अप्रैल को होगा। चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से यानी धुलंडी के अगले दिन से ही गणगौर पूजन शुरू हो गया। घर घर ईसर व पार्वती के पूजन की परंपरा है। यह पूजन 16 दिन तक किया जाता है। चैत्र कृष्ण शुक्ल तृतीया यानी 15 अप्रैल को इसकी समाप्ति होगी।
रावतभाटा स्थित राजस्थान परमाणु बिजली घर के इंजीनियर और तकनीकी विशेषज्ञों ने कनाडा निर्मित राजस्थान परमाणु बिजली घर की बूढ़ी हो चुकी दूसरी यूनिट के बॉयलर की 171 टन वजन की सत्तावन हेयर पिन का सफलतापूर्वक प्रत्यारोपित कर कोरोना के आपदा काल में अवसर ढूंढा कर एक इतिहास रच दिया। हमारे विशेषज्ञों ने यह कारनामा ऐसे समय में किया है जब रावतभाटा स्थित राजस्थान परमाणु बिजली घर की दूसरी इकाई को बंद करने की बात कही जा रही हो। सबसे अच्छी बात यह है कि 115 करोड़ की लागत आई है और इसमें से 23 हेयर पिन और बदली जानी है। यह इकाई हर दिन 2 करोड़ की बिजली बनाकर अट्ठावन दिन में लागत पूरी कर लेगी। विश्व कला दिवस के अवसर पर 15 अप्रैल को अजमेर के दयानंद महाविद्यालय के विद्यार्थी विश्व की सबसे बड़ी कोरोना जागरूकता पेंटिंग बनाएंगे। कॉलेज सभागार की छत को कैनवास के रूप में तैयार किया गया है। प्राचार्य डॉक्टर लक्ष्मीकांत ने कहा कि विश्व कला दिवस पर कला प्रेमियों के लिए अपनी कला को प्रदर्शित करने का बेहतर अवसर है। कॉलेज के कला विभाग के तत्वाधान में 15 अप्रैल को विश्व की सबसे बड़ी कोरोना जागरूकता पेंटिंग बनाई जाएगी और इसकी लंबाई 90 फीट और चौड़ाई 45 फीट होगी। पश्चिमी राजस्थान में जोधपुर डिस्कॉम के कारण हजारों किसान संकट में आ चुके हैं। कपास की बुआई नजदीक आ चुकी है, लेकिन किसानों को बिजली कनेक्शन नहीं मिल पा रहे। डिस्कॉम में तेईस हजार से ज्यादा किसानों ने बिजली कनेक्शन के पैसे तो जमा करवा दिए, लेकिन उन्हें कनेक्शन देने के लिए डिस्कॉम के पास सामान ही नहीं है। इसके कारण मारवाड़ के तेईस हजार किसानों ने बिजली कनेक्शन नहीं हो पा रहे। किसानों ने इसके लिए जनवरी 2021 में ही डिमांड राशि जमा करवा दी थी। कोटा जिले में स्थित प्रसिद्ध राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल सेंचुरी में खुलेआम वन्यजीव संरक्षण अधिनियम की धज्जियां उड़ाए जाने का मामला उजागर होने के बाद अब प्रशासन हरकत में आ गया है। सेंचुरी में शराब पार्टी का मामला सामने आने के बाद जिले के दिगोद उपखंड अधिकारी ने वन विभाग समेत सभी संबंधित विभागों के अधिकारियों को इस मामले में त्वरित कार्रवाई के आदेश दिए। झिराना से टोडा राय सिंह केकड़ी मार्ग पर एक भी रोडवेज बस का संचालन नहीं होने से यात्रियों को आवागमन में काफी परेशानी उठानी पड़ती है। ग्रामीणों ने बताया कि स्टेट हाईवे 117 पर झिराना कस्बा स्थित है, जहां से 35 किलोमीटर दूर टोडा राय सिंह कस्बा है, जो सड़क मार्ग से जुड़ा हुआ है, लेकिन इस मार्ग पर एक भी बस का आवागमन नहीं होता। जबकि इस मार्ग पर 10 वर्ष पहले प्रत्येक घंटे में सुबह से शाम तक टोंक से टोडा राय सिंह वाया झिराना होते हुए प्राइवेट बसों का संचालन होता था, लेकिन अब इनका संचालन पूर्णतः बंद हो गया है। अजमेर में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवान के खाते में हैकर्स ने कैश उड़ा दिए। जवान ने गंज थाने में रिपोर्ट दी है। कार्यवाहक थाना प्रभारी दलवीर सिंह ने बताया कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस के फायसागर रोड स्थित ग्रुप केंद्र में रहने वाला जवान असीम पाल फिलहाल त्रिपुरा में तैनात है। पाल ने रिपोर्ट में बताया कि हैकर्स ने मोबाइल पर कॉल कर केवाईसी अपडेट कराने को कहा। उसने फोन पर केवाईसी अपडेट करने से जुड़ी जानकारी दी।
अजमेर में जमीन संबंधी विवादों में फैसले के बदले घूस लेने वाले राजस्व मंडल के दो सदस्यों सहित दलाल के खिलाफ एसीबी जांच जारी रही। एसीबी को दलाल के घर से पुरानी करेंसी नोट सहित नोट गिनने की मशीन मिली। मंडल में अध्यक्ष और सदस्यों के चैम्बर सीज किए गए हैं। सोमवार को एसीबी सदस्यों और दलाल के बैंक खाते और प्रॉपर्टी के दस्तावेज खंगालेगी और साथ ही सीज किए गए चैम्बर पर सरकार और डीजी निर्देश पर कार्रवाई करेगी। वित्तीय वर्ष का अंतिम महीना स्वर्ण नगरी के पर्यटन उद्योग के लिए निराशा का संदेश लेकर आया। विख्यात मरु महोत्सव के आयोजन के बाद होली पर्व पर सैलानियों की आवक न होने से पर्यटन उद्योग में हताशा का माहौल था और रही सही कसर कोरोना के आंकड़ों में आ रहे उछालों से पूरी हो गई। ऐसे में पर्यटन से जुड़े लोगों को वीकेंड टूरिज्म से जो उम्मीद थी वह भी टूट चुकी है। अनुमान लगाया जा रहा था कि मार्च महीने में होली सहित वीकेंड टूरिज्म सहित करीब दस हजार पर्यटक भ्रमण पर आएंगे और पर्यटन सहित अन्य व्यवसायियों की झोली में छह करोड़ रुपए का व्यवसाय होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ। SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।